हेलो स्टूडेंट, चलिए हम लोग आज देखते हैं मैथ में geometry, ठीक है। और geometry में हम लोग आज एकदम बेसिक चीज़ देख जानेंगे, और जो स्टूडेंट geometry के बारे में कुछ नहीं जानते हैं उनके लिए तो बहुत ही उपयोगी है। और इसको हम लोग वन बाय वन एकदम पॉइंट से लेके चलेंगे और वहीं से धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे। ओके, सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि geometry का डिफिनेशन क्या होता है। नहीं तो geometry is a branch of mathematics. Geometry क्या है? मैथमेटिक्स का वह ब्रांच है that studies the size, position, angles and dimensions of the things, जिसके अंतर्गत हम लोग किसी भी थिंग्स के डायमेंशन, एंगल्स, पोजीशन, साइज के बारे में स्टडी करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? geometry कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं कि इसमें जो हम लोग आज पढ़ेंगे खासकर पॉइंट के बारे में, curve, line and its type, line segment, rays, angle, collinear and non collinear और Point of intersection और कॉन्करेंट, इतने सब के बारे में हम लोग पूरा का पूरा इसका कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। और जो स्टूडेंट नहीं समझते हैं इन सबों को वो समझिए, ध्यान से देखिए, तो ताकि जब तक आपका ये सभी पॉइंट्स इसमें जिस जब तक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर नहीं होगा तो geometry में आपको बहुत परेशानी है। इसलिए वन बाय वन देखिए और जानने की चेष्टा कीजिए। ओके, चलिए तो सबसे पहले हम लोग इसमें देखते हैं पॉइंट के बारे में। तो पॉइंट क्या है? तो पॉइंट जो है, एक पेन खोलिए आप और पेन व्हाइट पेज पर डॉट मारिए, जो डॉट लग गया वही पॉइंट है। हम जानते हैं कि इसका ना ही कोई साइज होता है, ना ही इसका लंबाई चौड़ाई कुछ होता ही नहीं है, सिर्फ एक डॉट होता है। It has no size, no width, no length and no depth, कुछ होता ही नहीं है पॉइंट का। A point is shown by a dot, इसे हम लोग सिर्फ एक डॉट के द्वारा दिखाते हैं। तो डॉट जहां दे दिए समझ लीजिए आप geometry स्टार्ट कर लिए, और ज्यों-ज्यों डॉट को आप जोड़ते जाइएगा तो जो स्ट्रक्चर बनता है उसे हम लोग Line कहते हैं। ठीक है, जैसे देखिए इस फिगर में आप देखिएगा, हम एक डॉट को अगर हम जोड़ते जा रहे हैं तो क्या हो रहा है कि Line का फॉर्मेशन हो रहा है, चाहे वो स्ट्रेट Line हो चाहे वो Curve Line हो, लेकिन Line का फॉर्मेशन हो रहा है। नहीं तो पॉइंट पॉइंट जुट कर ही Line का फॉर्मेशन करता है। ठीक है, चलिए इसके आगे हम लोग देखते हैं।
अब दूसरा पॉइंट हम देखते हैं Curve Line. तो मैथमेटिक्स में देखते हैं हम लोग कि a curve is a similar to a line, ये Line के जैसा ही होता है, but that does not have to be straight. लेकिन ये क्या होता है, Line के जैसा स्ट्रेट नहीं होता है, ये Curve होता है, इसलिए इसका नाम Curve है। ठीक है, चलिए इसके बाद हम लोग और देखते हैं इसके आगे क्या दिया हुआ है। तो बेसिक geometry में हम लोग सबसे मेन थीम जो इसमें आपका है वो क्या है, Line. नहीं तो line is a straight set of point. क्या है, स्ट्रेट सेट ऑफ पॉइंट है that extend in opposite directions, जो कहां बढ़ता है, अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ता है। इस फिगर में यहां आप स्पष्ट देखिए कि ये एक इधर बढ़ रहा है और फिर देखिए ये इधर भी बढ़ रहा है, नहीं तो ये एक्सटेंड कर रहा है अपोजिट डायरेक्शन में, और it has no end point, और Line में कोई एंड पॉइंट नहीं होता है, नहीं तो it has no end point in both direction. यहाँ एरो का चिन्ह देख रहे हैं, इसमें हम लोग यहाँ देख रहे हैं, और यहाँ भी हम लोग एरो का चिन्ह देख रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि इसमें एंड पॉइंट नहीं है। और अगर Line के टाइप के बारे में हम लोग देखें तो इसको हम लोग मेनली फोर पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ते हैं, horizontal line, vertical line, parallel line और परपेंडिकुलर Line. ठीक है, तो in geometry there are basically four types of lines. They are horizontal line, vertical line, parallel line and perpendicular lines. अब इसके बारे में भी हम लोग वन बाय वन स्टडी कर लेते हैं। तो हॉरिजॉन्टल नाम से ही स्पष्ट है, है ना, जिस प्रकार की हम लोग देख रहे हैं कि when a line move from left to right in a straight direction it is the horizontal line. जब कोई Line मूव करता है लेफ्ट टू राइट और वो भी स्ट्रेट डायरेक्शन में, इट इज हॉरिजॉन्टल। जैसे यहां फिगर में हम लोग इस फिगर में देख रहे हैं, ये फिगर में देखिए ये एकदम स्ट्रेट Line में मूव कर रहा है, नहीं तो इसको हम लोग क्या कहें, Line कहें। ओके, तो ये Line क्या कहलाया, हॉरिजॉन्टल Line, क्योंकि ये हॉरिजॉन्टली ग्रो कर रहा है। सेकेंड देखते हैं हम लोग वर्टिकली, ठीक उसका अपोजिट देखिए, when a line runs from bottom to top in a straight direction it is a vertical line. Bottom to top ये क्या कर रहा है, ट्रेवल कर रहा है, नहीं तो इसको हम लोग क्या कर दिए, वर्टिकल Line कर दिए। तीसरा हम लोग देखते हैं पैरेलल Line. पैरेलल Line मतलब पैरेलली देख रहे हैं ना, यहाँ पर ये भी रेड कलर का भी देख रहे हैं और ये ग्रीन जो है ये इसको भी हम लोग देख रहे हैं, दोनों एक साथ ट्रेवल कर रहा है, नहीं तो when two straight line does not meet और इंटरसेक्ट एट एनी पॉइंट, जब दो Line कहीं पर भी इंटरसेक्ट नहीं करता, नहीं मिलता है, इवन एट इन्फिनिटी, यहां तक कि अनंत में भी जाके कभी वो मिलेगा ही नहीं, then they are parallel to each other, तब हम कह सकते हैं कि वो पैरेलल Line है। अगर इसका यहाँ पर, यहाँ से अगर हम डिस्टेंस देखें, अगर 5 सेंटीमीटर है तो यहाँ पर भी वो क्या होगा, 5 सेंटीमीटर भी होगा हर परिस्थिति में, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, पैरेलल Line कहते हैं। तो इसको अगर हम लोग मान लिया जाए कि इस फिगर में आप देख रहे हैं यहाँ पर कि ये देख रहे हैं कि P है यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ हम देख रहे हैं Q है, ये देख रहे हैं पॉइंट R है और ये S है, तो Suppose two lines P and Q and R N S, दो Line दिया हुआ है, इसको हम रिप्रेजेंट कैसे करेंगे? यहां देख रहे हैं P हो गया और Q हो गया, और ये पैरेलल Line का सिंबल है। इस तरह कहीं अगर मिल जाए समझिए वो पैरेलल Line की कहानी है, आर एस, आर एस। तो यहां देखिए इस फिगर में यहां हम लोग देख रहे हैं ना, तो इसमें P Q parallel R S, ये इस तरह का लिखा हुआ मिल जाए समझिए कि वो Line क्या है, पैरेलल Line. पी क्यू के पैरेलल कौन है, आर एस, ठीक है। चलिए अगला हम लोग देखते हैं परपेंडिकुलर Line क्या होता है। When two lines meet और intersect at an angle of 90 degrees और at a right angle then they are perpendicular to each other. कहता है कि जब दो Line मिलता है और इंटरसेक्ट करता है और एक Angle का फॉर्मेशन करता है 90 डिग्रीज का या फिर राइट Angle बनाता है तो उसको हम लोग परपेंडिकुलर Line कहते हैं। देखिए इसमें यहाँ पर लोग फिगर देख रहे हैं ना, ये ग्रीन वाला देखिए यहाँ दिया है, इधर से गया है, और ये हुआ आपका रेड, ठीक है। और यहाँ पर क्या कर रहा है, ये Angle का फॉर्मेशन कर रहा है, और ये Angle जो हो आपका 90 डिग्री का हो गया, समझ गए। तो इसको जो हम लिखेंगे कैसे लिखेंगे, ये आपका पी क्यू हो गया, तो यहां हम ऐसे लिख सकते हैं पी क्यू, और परपेंडिकुलर का चिन्ह ऐसे होता है इस तरह का, उल्टा टी, ठीक है, और यहां आप लिख देंगे आर एस। तो पी क्यू जो है वो परपेंडिकुलर हुआ किसका, आर एस का हुआ। तो ये जो हम लोग परपेंडिकुलर का चिन्ह देखते हैं, उल्टा अपोजिट उल्टा टी का चिन्ह हुआ, वो पर, क्या हुआ, परपेंडिकुलर का चिन्ह हुआ, ठीक है। अगला देखते हैं Line segment. तो कहता है a line segment is a part of a line which has definite end point. तो मान लिया जाए कि कोई Line, ये Line है, इसका तो कोई एंड पॉइंट नहीं है, लेकिन इसको यहां से हम और यहां पर जोड़ दें और यहां से काट कर इसको हम निकाल दें, तो ये Line जो हुआ यहां से यहां तक जो हुआ वो क्या कहलाया, line segment. It has a beginning point. इसमें क्या होगा, एक बिगिनिंग पॉइंट होगा और एक एंड पॉइंट होगा। देखिए इस फिगर में देख रहे हैं ना, यहां पर ये बिगिनिंग पॉइंट है, यहां पर ये एंड पॉइंट है। ये हुआ आपका Line segment, नहीं। और यहां पर हम लोग देख रहे हैं ये क्या हुआ, इसका एंड पॉइंट, यहां से लेके यहां तक में हम लोग देख रहे हैं ये क्या है, इसका एंड पॉइंट, ठीक है। तो एक एंड पॉइंट यहां है और एक एंड पॉइंट यहां है, तो ये हुआ आपका Line segment. ओके, चलिए आगे देखते हैं हम लोग रेज के बारे में। तो रेज में क्या होता है कि एक बिगिनिंग Line होता है, स्टार्टिंग पॉइंट, एंड पॉइंट, और एक होता है कि ये लास्ट नहीं करता, ये आगे बढ़ते जाएगा, मात्र एक एंड पॉइंट होता है। तो a rays is a part of a line that has one end point, इसमें एक एंड पॉइंट होता है, that is starting point. End point क्या हुआ, ये स्टार्टिंग पॉइंट हुआ, and it extend in one direction endless, और दूसरा डायरेक्शन जो है ये एंडलेस आगे बढ़ते जाता है, इसे हम लोग रेज कहते हैं। अब हम लोग Angle के बारे में देखते हैं। तो Angle क्या होता है, व्हेन टू रेज, जब दो रेज, यहां देखिए रे वन और ray two, when two rays have common end point, लेकिन दोनों का एंड पॉइंट क्या है, कॉमन है यहां पर, vertex, they form an angle, तब ये एक Angle का फॉर्म करता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अब Collinear Point क्या होता है, तो कहता है कि three or more points lie on the same line are called collinear point. क्या करेंगे, जब थ्री और मोर पॉइंट, यहां देखिए एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट ये है, तीनों पॉइंट जो है वो क्या है, एक ही Line में है, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, Collinear Point कहेंगे। अगर इससे हम स्ट्रेट Line खींचते हैं तो इजी वे में हम खींच सकते हैं। तो ये हुआ आपका Collinear Point. इसके बाद हम लोग देखते हैं ठीक इसका नॉन Collinear Point. यहाँ देखिए एक पी पॉइंट है, यहाँ क्यू पॉइंट है और यहाँ आर पॉइंट है। किसी भी परिस्थिति में इसमें क्या होगा, तीनों पॉइंट आपस में टच नहीं करेगा। तो थ्री और more point are not lying on the same line, एक ही Line पर ये नहीं है, are called non collinear point. तो इस प्रकार के Line को हम लोग क्या कहते हैं, नॉन Collinear Point कहते हैं। ठीक है, चलिए अब हम लोग देखते हैं आगे point of intersection. The two line that cross is called intersecting line. दो Line देख रहे हैं ना, एक इस Line को हम लोग देख रहे हैं और एक देख रहे हैं इस Line को और एक इस Line को दे रहे हैं, दोनों Line क्रॉस कर रहा है और जहां पर क्रॉस कर रहा है उस पॉइंट को हम लोग इंटरसेक्शन कहते हैं और जो Line क्रॉस कर रहा है उस Line को हम लोग क्या कहते हैं, इंटरसेक्टिंग Line कहते हैं। ठीक है, अब आगे हम लोग देखते हैं कॉन्क्रुएंट क्या होता है। तो कहता है कि यहां जो हम लोग फिगर में देखिए कि दो Line इंटरसेक्ट कर रहा है, लेकिन यहीं पर अधिक Line अगर आपस में क्रॉस कर जाए, मान लिया जाए कि एक पॉइंट ये है, एक बिंदु ये है, और इससे बहुत सारे लाइंस जो हैं वो आपस में क्रॉस कर सकते हैं। नहीं, मेनी लाइंस, जितना आप चाहिएगा उतना यहां से क्रॉस कर सकता है। तो ये जो Line हुआ जो क्रॉस किया, इस Line को हम लोग क्या कहते हैं, कॉन्क्रुएंट Line कहते हैं। ये जो कॉन्क्रुएंट Line कहते हैं इसी को हम लोग कहते हैं। ठीक है, और जिस पोजीशन पे ये क्रॉस करता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, कॉन्क्रुएंसी कहते हैं उस पॉइंट को। तो थ्री और more lines passing through same point are called concurrent line. ठीक है, और the common point where three or more lines pass is called point of concurrency. इसी को हम लोग यहाँ जो पी देख रहे हैं ये पॉइंट ऑफ कॉन्क्रुएंसी हो गया, और ये जो हम लोग देख रहे हैं A B C D E F G, ये आपका क्या है, कॉन्क्रुएंट Line है। तो ये थे आपके कुछ बेसिक पॉइंट्स geometry के। ठीक है, और इसके बाद हम लोग फिर इसके आगे देखेंगे कि क्या-क्या इसका स्टेप आता है geometry में, उसको फिर हम लोग वन बाय वन देखेंगे और स्टेप बाय स्टेप ही इसको आप सीख सकिएगा। आपको अब तक जो है इसको यहां तक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाना चाहिए और नेक्स्ट क्लास में फिर हम इससे आगे बढ़ेंगे। Okay, thank you.